कुश्चिन कई बार पूछ लिए जाते हैं पर ये एक ऐसा चैप्टर है जहाँ पर अगर आपको फिगर काउंटिंग का तरीका पता है तो आप बहुत जल्दी उसको हल कर सकते हैं लेकिन अगर आपको नहीं पता तो ये आपका बहुत समय भी खराब कर देता है जैसे माल ली ये आपका बहुत ज्यादा वक्त यो है बर्बाद कर देगा और हो सकता है वो उत्तर भी आपको सही न मिले तो हम आज आपको बताएंगे वो ट्रीक्स जिनसे इन कोश्चिन को जल्दी हल किया जा सकता है और स्टीक अंस्वर जो है निकाला जा सकता है देखिये पर सन एक यहाँ पर हमें बताना है कि इस आकरती में वरगों की अधिक्तम संख्या क्या है वरग हमें बताने है कि कितने हैं यहाँ पर अब इस आकरती में देखे अगर आप गिनेंगे तो बहुत टाइम लगेगा हम आपको बताएंगे सरल तरीका जिससे जल्दी इनको गिना जासके यहाँ पर पहले लिख लीजिए कि number of column जो है ये कितने है तीन और number of row भी कितनी है एक दो तीन है तो इसको हम कह सकते हैं कि ये figure n गुणा n है मतलब row और column दोनों समान है तो यहाँ पर अब हमें वरग गिना है तो आपको याद रखने का तरीका बता देता हूँ अगर row और column दोनों समान हो और वरग गिना हो तो उनका वरग कर दो n का वरग कर दो जैसे तीन एक का वरग कर दो उसमें फिर 2 का वरग करके जोड़ दो, और उसमें फिर 3 का वरग करके जोड़ दे, जोड़िए, एक जमा च्यार, जमा नो, तो यहाँ पर 14 नमबर of square है, कुल वरग जो है, वो कितने है, 14 है, अगर आप अलग अलग भी गिने, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, एक ये पूरा वरग है, दस, उसके बाद देखिए, एक यहाँ पर वरग है, ग्यारा, एक यहाँ पर वरग है, बारा है, एक यहाँ पर है, तेरे, और एक यहाँ पर है, चोदे, तो ये छोटा था, इसलिए हम अलग-लग आप आए लेकिन अगर यही आकर्ती बड़ी दी होगी तो आपको यह तरीका ही अपनाना है छोटी हो चाहे बड़ी जल्दी और सही उतर आएगा अब देखिए हो सकता है यह आपका वरग था इसी तरह आपको एक इस तरह की अगर आकर्ती मिली हो माल लीजिए कि यह भी एक वरग है और इस वरग में आपको यही बताना है कि इसमें कुल जो हैं कितने वरग बनेंगे पर यहाँ पर क्या हुआ इसको इस तरह से बनाया गया है कि number of row और number of जो column हैं वो अलग-अलग है जैसे column तो हो गई 4 और row हो गई 3 अब यहाँ पर हम कैसे गिनेंगे तो देखे जब यह हम कह सकते हैं m गुणा n है मतलब column तो m है या row m है और जो है column n है अलग-अलग हैं वो समान नहीं है तो यहाँ पर गिनना हो तो इसका हम square करके नहीं गिन सकते उसके लिए आपको क्या तरीका पनाना है यहाँ पर m और n शुरू में तो m और n ऐसे ही लिखिये जैसे हम माने कि m column थे 4 रो है 3 यह लिख दिया उसके बाद उसके बाद इसमें आपको जोड़ना है m में से 1 कम और n में से 1 कम जब तक 0 तक हम ना पहुँच जाएं ऐसे ही लिखना है m में से 1 कम 4 में से 1 कम 3 गुना 3 में से 1 कम किया 2 उसके बाद 3 में से 1 कम किया 2 दो में से कम किया एक इसके बाद आप लिखेंगे तो 0 आ जाएगी वो लिखें ना लिखें कोई फरक नहीं पड़ता अब यहां इनकी गुना कीजिए 12 जमा 6 जमा 2 तो यह कितना हो गया 12 छे 18 और 2 20 यहां पर कुल वरग जो है यह आपको सिर्फ वरग का ही मैं केस बता रहा वरग कुल यहां पर कितने है एम गुना एन हो तो इस तरह हैं हम निकालेंगे यहां पर कितने हैं 20 है अब देखिए हो सकता है आपके वरग की तरह ही आकरती आपको मिले जैसे आपकी पहले आकरती दी हुई थी उसमें आपको यह बता दे बताना हो कि यहां पर वरग की बोलते हैं, कुल आयतें कितनी है, ये गिनना हो, तो यहाँ पर आयत गिनने के लिए आप वरग का जो तरीका था, वो नहीं लगा सकते हैं, क्यों कि वरग में सिर्फ ये एक ही फिगर हम काउंट कर रहे थे, आयत में यहां से यहां तक ये भी एक आयत है, ये चोटा हर वरक जो है वो भी आयत होता है और दो वरक को मिला दें तो वो भी एक आयत बनाता है तो आयते हमें यहाँ पर गिननी हों तो उसको हम कैसे गिनेंगे तो यहाँ पर देखें उसके लिए आपको क्या तरीका पनाना है उसके लिए आप इस जो यह हमने नंबर लिखे हैं इन तीनों को जोड़ लें तीन दो पाँच और एक कितना बन गया छे यहाँ भी इनको 36 आयते मुझूद हैं यह इस आयत के केस में जरूरी नहीं है कि आपका नंबर M गुना N हो N गुना M हो वो अलग हो तो भी आप यही तरीका पना सकते हैं जैसे इस तरह हो तो यहाँ इनको जोड़िए तीन दो पाँच और एक छे दो और एक तीन इनकी गुना कीजिए यहा पर कुल कितनी आयते हो गई? 6 ती यह 18 आयते मुझूद हैं तो इस तरह आप वरग और आयत हर परकार के आपको मैंने बता दी जो आ सकते हैं वो इस तरह आप गिन सकते हैं उसके बाद अगला परसन हमारा आता है तिर्भुज हमें गिनने हो तिर्कोण बताने हो और इस तर तररे की आकरती में तिरभुझ अगर आपको गिनने हो, तो बिल्कुल सरल तरीका है कि आप ये जो छोटा तिरभुझ जैसे ये कि ये तिरभुझ बन रहा है, यहाँ पर वो लिख लिजी कितने हैं, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, आठ यहाँ पर छोटे तिर्बुज है बिलकुल सिंपल करना क्या है आपको आठ को सिर्फ दो से गुना कर दीजिए तो यहाँ पर आठ गुना दो 16 आपके तिर्बुज मौजूद है आपको गिनने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी माली जी इस तरह से कोई आकरती है उसको सिर्फ इस तरह दिया हुआ है तो यहाँ पर भी एक दो तीन चार चार को दो से गुना करें कितने तिर्बुज बन जाएंगे आठ तिर्बुज बन जाएंगे तो ये था अगर इस तरह क्या करती हो उसमें तिर्भुज गिनने के लिए उसके बाद आता है सबसे मुश्किल जो counting of figure में हम person मान सकते हैं वो ये है यहाँ पर हमें तिर्भुज गिनने हो तो कैसे गिनेंगे अब यहाँ पर अगर आप एक एक तिर्भुज गिनें फिर दो दो को मिला के तीन को मिला के तो बहुत ज़्यादा time लगेगा और हो सकता है फिर भी आपका उत्तर गलत आए अब इन person के लिए यहाँ पर देखे एक दो तीन चार इस line के साथ चार तिर्भुज हैं जैसे मैंने गिने हैं इस तरह आप गिने तो अब हो सकता है एक आकरती आपको मिले इस तरह की जिसमें जो है तीन तिर्भुज बनते हूं हो सकता है आपको एक ऐसी आकरती भी मिले जिसमें तीन तिर्भुज बने माल लिजे वो इस तरह से आकरती है यहाँ 1, 2, 3 तिर्बुज है तो जहाँ 3 तिर्बुज होते हैं वहां कुल तिर्गौन होते हैं 13 जहाँ 4 होते हैं 27 और जहाँ 5 अगर आ जाए वैसे 5 तक नहीं शिर्फ 3 और 4 इतना ही कुछा जाता है पर माल लिजिए फिर भी अगर पांच का पूश लिया जाए तो पांच में होते हैं अड़तालिस तिर्गुच अब ये चीज अगर आपको याद है तो सबसे आसान तरीका यही है कि आप इसको याद कर लें तीन में तेरा, च्यार में 27 और पांच में 48 उसके अलावा इसका कोई इतना आसान तरीका नहीं है जिससे आप इसको निकाल सकें तीन तक तो आप गिन लेंगे उसके बाद 4-5 में गिनने से भी ये नहीं होगा तो उसके लिए फिर भी अगर मालो 5 से भी ज़्यादा आएं और आपको ये याद ना हो तो आपको एक तरीका मैं बता सकता हूँ आपको एक सरंखला जो है फिर भी याद करनी पड़ेगी इस परसन को हल करने के लिए सरंखला आसान है जिसको आप आसानी से याद रख सकते हैं देखिए एक में हम दो जोड़ दें तो आएगा तीन फिर तीन जोड़ दें तो आएगा छे फिर चार जोड़ दें तो दस पात जोड़ दें तो पंदरा इस परकार ये सरंखला चलती रहेगी ये सरंखला आप याद कर लें एक, तीन, छे, दस, पंदरा याप ऐसे याद कर लेंगे एक में दो जोड़ा है फिर तीन आ गया, तीन में तीन जोड़ा है फिर छे आ गया, उसके बाद दो, तीन, चार, पांथ जोड़ रहे हैं अब यहाँ पर ये चार तीन बुझे थी तो इस सरंखला का कैसे उप्योग होगा देखिए चार सरंखला है तो चार तक आप लिखिए चार, तीन, दो, एक इस तरह लिख लिया उसके बाद जो मैंने आपको सरंखला बताई थी वो सरंखला आप लिखें उपर से नीचे तक जैसे ये हमें चार, तीन, दो, एक उपर से नीचे लिखा है इसी तरह हैं यहाँ पर लिखें एक तीन, छे दस, ठीक हैं अब आपको एक छोड़ के एक नीचे से आपको ये ध्यान रखना है यहाँ पर तो आप उपर से लगें या नीचे से बराबर बात आएगी पर यहाँ बराबर भी नहीं आएगी यहाँ आपको हमेशा नीचे से आपको एक छोड़ के अगले को क्या करना है सर्कल करना है सर्कल क्यों करना है मैं बताऊंगा अब इन सब को जोड़िए 10, 6, 16, 3, 19 और 1, 20 यहाँ पर 20 बन गया इसमें आपको जो सरकल किये हैं यह नमबर और जोड़ने हैं 20 में 6 और 1 दोबारा से जोड़ना है तो कुल 27 तिर्भुजी यहाँ बन जाएंगे अब मान लीजिए अगर 5 दिर्भुजे होती तो 5, 4, 3, 2, 1 ऐसे लिखते हैं उसके बाद सरंखला हम लिखेंगे 1, 3, 6, 10, 15 अब वही एक छोड़ के एक नीचे से एक छोड़ के एक सरकल करेंगे इन सब को जोड़िए तो आएगा 35 और 35 में 10, 13, 13 और जोड़ेंगे तो 5 में आए जाएंगे 48 तिर्भुजे तो ये इस तरह आपको गिनने हैं उसके बाद परसंद 4 में यहाँ पर इस तरह क्या करती में कितने तिर्भुज हैं लेजिए पहले हमें कि इसको बिलकुल आसान आकर्ती में तोड़ देते हैं कि इस तरह की आकर्ती हो सिरफ एक लाइन है बीच में तो यहाँ तिर्भुज हम आसानी से गिन सकते हैं एक तिर्भुज ये बनता है, दूसरा ये बनता है, और एक ये तीसरा बनता है, पूरा जो तिर्भुज है दोनों को मिलाके, यहां तीन है तिर्भुज पर तरीके से अगर आप गिनना चाहें, तो कैसे γिनेंगे यहां नमबर लिखिये, जितने चोटे तिर्बुज हैं उतने नमबर लिख दीजी, एक, दो, अब इनको जोड दीजी, एक और दो, तीन, तो ये तीन हो गए, अब कितनी भी बड़ी आकरती आजाए, कितनी भी लाइने हों उसमें, तो यही तरीका अपना ये, एक, दो, तीन, चार, सब को जोड दीजी, तो यहाँ पर कितना हो गया, चार, तिन, साथ, दो, नो, और एक, दस तिर्बुजाप की बन जाती हैं, उसके बाद परसंद 15 में, यहाँ पर हमें बताना है कितनी आयते हैं, तो इस परसंद में, देखे, कोई तरीका आप जो ऐसा नहीं लगा सकते हैं, जो हमने अभी तक किये हैं, यहाँ आपको गिनना ही पड़ेगा, तो आप गिनना असानी से सकते हैं, इतनी complicated, यह कठिन जो है, चित्तर नहीं है, देखे, पहले हम छोटे गिनते हैं, अलग-लग टुकडे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, उसके बाद दो को मिलाएं, एक यहाँ तक बनेगा, छे, दूसरा इसके विपरीत, साथ, तीसरा उपर से हम यहाँ गिने, यहाँ तक आठ, एक यहाँ से, यहाँ तक नो, एक यह पूरा आयत बनता है, दस, और यह ग्यारा, तो यहाँ पर कुल कितने आयत हैं, ग्यारा आयत है, परसंद 6, यहाँ पर भी, देखे, वरत को गिनने के लिए भी आपका कोई formula सुत्र नहीं होता है, यहाँ पर भी आपको वरत गिनने हैं, बस आप यह ध्यान रख सकते हैं, कि जहाँ से आप सुरू करें, उसको याद रखें, कि उस circle को हमने कहां से सुरू किया था, तो इसलिए आप topmost से ही सुरू करें, क्योंकि आपका online paper है, वहाँ आप निसान तो लगा नहीं सकते, आप यह याद रखें कि मैंने सबसे उपर वाले से सुरू किया था गिनना, तो एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा तो यह हो गए, उसके बाद फिर उपर वाले से गिनना सुनू किजिए, ते वो करते हुए, आप उप्शन जरूर देखते रहें, कई बार उप्शन जैसे इस परसन में आपको उप्शन इस तरह मिल जाएं, कि यहाँ पर हो आठ, पंदरा, सतरा और इकिस, तो यहाँ पर जब आप सतरा के बाद अठारा हो जाते हैं, तो उसके बाद आपको जरूरी नहीं कि आप 21 तक गिने ही उनको ढूंडे, 18 आपके होगे, तो आपके पास उप्शन ही एक है, 21 तो यह उत्तर हो जाएगा, तो यह था काउंटिंग ओफ फिगर, के बारे में धन्यवाद,